Welcome friends, कैसे हो आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको एक मोटर के बारे में बताऊंगा। फ्रेंड्स, इस मोटर को बोलते हैं Servo motor. आप देख सकते हो यहाँ पे अभी लिखा हुआ है माइक्रो सर्वो 9 ग्राम SG90 करके ये एक मोटर है और ये इसका SG90 model है। फ्रेंड्स, ये और भी मॉडल में अवेलेबल होती है, अलग-अलग पावर होती है उन सभी की। फ्रेंड्स, ये नॉर्मल मोटर नहीं होती। जो हमारी नॉर्मल मोटर होती है वो रोटेट करती है 360 डिग्री और वो भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में। आप इसको कितनी भी देर तक रोटेट कर सकते हो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, या तो क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज। फ्रेंड्स, लेकिन ये जो Servo motor होती है इसके अंदर भी एक इसी तरीके की मोटर लगी होती है। उसके बाद कुछ मैकेनिज्म होता है और कुछ इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम या इलेक्ट्रॉनिक आईसी दी गई होती है। फ्रेंड्स, ये जो मोटर होती है ये 90 डिग्री ही रोटेट करती है, वो भी एक डायरेक्शन में। मतलब अगर आप इसको न्यूट्रल से देखो तो 45 डिग्री एक लेफ्ट साइड और 45 डिग्री राइट साइड। तो इसका जो टोटल रोटेशन डायरेक्शन है, रोटेशन एरिया जिसको हम बोलेंगे, वो होगा इसका 90 डिग्री। और फ्रेंड्स, इसका जो डिग्री होता है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है, इसीलिए ये एक काफ़ी अच्छी मोटर मानी जाती है। बाकी की जो मोटर होती है इससे हम एक परफेक्ट फ्रेंड्स हम इस मोटर से एक प्रॉपर डिग्री में रोटेट नहीं कर पाते हैं क्योंकि ये ज़्यादा हो जाती है या कम हो जाती है। लेकिन इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम इनबिल्ड होता है। अगर मैं चाहूँ तो इसे आपको खोल के भी दिखा दूंगा, लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। फ्रेंड्स, इसको यूज़ करने के लिए हम नॉर्मल बैटरी से नहीं चला सकते कि इसको हम एक पावर दे दें। जैसे कि इस मोटर को हमें वोल्टेज और एम्पियर जैसे ही देंगे ये मोटर रन करने लग जाती है, लेकिन इसको हमें वोल्ट और एम्प के साथ एक सिग्नल भी दिया जाता है। फ्रेंड्स, वो सिग्नल आप आर्डिनो से भी जनरेट करके इसको दे सकते हो एक इसके अंदर प्रोग्राम डाल के, या फिर इसको आप नॉर्मल यूज़ में ले रहे हो तो इस तरीके का एक Servo tester मार्केट में आपको मिल जाएगा बहुत ही ईजीली। फ्रेंड्स, इस Servo tester से आप BLDC motor भी चला सकते हो। अगर आप आर्डिनो या माइक्रो कंट्रोलर नहीं है कोई आपके पास और आपको कोई फ़ैन वगैरह चलाना है BLDC motor से, तो वहाँ पर भी इस तरीके का एक Servo tester यूज़ में लिया जाता है। फ्रेंड्स, इस Servo tester को मैं बता दूं इसके अंदर क्या-क्या होता है Servo tester के अंदर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसकी हम इनपुट की बात करें तो यहाँ पे आपको इनपुट की साइड 3 पिन दिखेंगी जो कि राइट साइड में होंगी, और यहाँ पे भी लिखा होता है इन, यहाँ पे आप देखो इन, और इसमें यहाँ पे 3 पिन दी गई होती हैं। जो सबसे नीचे की पिन होती है वहाँ पे लिखा होता है माइनस, और बीच वाली पिन पे होता है प्लस, और तीसरी पिन होती है सिग्नल पिन। तो फ्रेंड्स, सिग्नल पिन को आपको छोड़ देना है, बाकी 2 पिन का काम होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो फोर वोल्ट, फोर वोल्ट से लेके ये six volt, four point eight volt से लेके 6 वोल्ट के बीच रन करता है ये अपना Servo tester.
इसके बाद फ्रेंड्स इसमें आउटपुट पिन होती हैं। यहाँ पे आउटपुट में हमें नाइन पिन दिख जाएंगी, जो कि तीन तीन पिन आपस में कनेक्टेड होती हैं। तो आउटपुट में सबसे ऊपर की जो पिन आप देखोगे तो वहाँ से एक सिग्नल आउट होगा और दूसरी जो पिन देखोगे नीचे की वो इसकी पावर पिन हो गई, यानी प्लस और माइनस। जो सबसे ऊपर वाली पिन है वो पॉजिटिव सिग्नल की हो गई, बीच वाली पॉजिटिव हो गई और सबसे नीचे वाली नेगेटिव हो गई। इसके बाद यहाँ पे एक मैनुअल मोड में इसको सर्वो को रन करने के लिए एक नोब दी जाती है। इससे हम जितना रोटेट करना चाहें इसको रोटेट कर सकते हैं अपने सर्वो को। साथ ही यहाँ पे एक सेलेक्ट स्विच भी होता है। इससे फ्रेंड्स ये वाला जो नॉब होता है, जब इसको हम मैनुअल मोड में इसके साथ बीएलडीसी मोटर चलाते हैं तो उसकी स्पीड को कंट्रोल करने के काम यही वाली नॉब आती है। इसी से हम मोटर की बीएलडीसी मोटर की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन सर्वो Servo motor के केस में ये इसकी रोटेशन यानी रोटेट कितना करना है उसको कंट्रोल करने के यूज़ में आती है ये वाली नॉब। फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको ज़्यादा डीपली नॉलेज नहीं दे रहा, ज़्यादा डीपली नॉलेज मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। बिल्कुल ये बेसिक से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं फ्रेंड्स कोई पावर सप्लाई नहीं यूज़ कर रहा ज़्यादा बड़ी, तो यहाँ पे मैं नॉर्मली फोर वोल्ट की एक बैटरी यूज़ में ले रहा हूँ और इसी के साथ मैं आपको इसकी टेस्टिंग दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे पॉजिटिव का वायर मेरा ऊपर वाला है और नेगेटिव का नीचे वाला। मैं सेम इसी डायरेक्शन में कनेक्ट कर दूंगा पॉजिटिव और नेगेटिव। तो यहाँ पे तीनों लाइट ग्लो हुई और उसके बाद मैनुअल मोड में ये आ चुका है। यहाँ पे फ्रेंड्स अपनी जो Servo motor है इससे भी तीन पिन यानी तीन वायर लगी हुई हैं। अब मैं इसके वायर बता दूं तो आपको पता होगा कि फ्रेंड्स जो वायर होती है उसका कलर कोड में जो पर्पल कलर की या ब्लैक कलर की जो वायर होती है वो नेगेटिव होती है, रेड कलर की वायर हमेशा पॉजिटिव होती है, येलो या वाइट कलर की जो वायर होती है वो सिंगल वायर होती है। तो मैं उसी सीक्वेंस में इसको कनेक्ट कर लूँगा। सबसे ऊपर अपना आउटपुट जहाँ पे लिखा हुआ है वहाँ पे आउट एस, आउट एस मतलब सिग्नल आउटपुट। तो सिग्नल में मैं येलो और उसके बाद रेड और सबसे नीचे ब्राउन कलर की वायर को कनेक्ट कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अब ये मोटर कनेक्ट हो चुकी है और मैं इसको मैनुअली यहाँ पे कंट्रोल कर रहा हूँ। जितना डिग्री हम इस नॉब को घुमाएंगे इतना ही डिग्री में हमें आउटपुट मिल जाएगा अपने Servo motor से। फ्रेंड्स हम इससे कोई भी रोबोट का पार्ट जहाँ पे हमें 90 डिग्री तक का कोई मैकेनिज्म चाहिए, मैकेनिकल एरिया, उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं किसी पार्ट को मूव करने में। तो यहाँ पे आप देखिए इस तरीके से मैं इसको बहुत ही ईजीली अपने अकॉर्डिंग जो है यूज़ कर रहा हूँ। जैसे कि अब ये जीरो, जीरो डिग्री पे है और मैं इसको 45 डिग्री तक लेके आता हूँ तो ये देखिए 45 डिग्री हो गया और यहाँ पे आके ये 90 डिग्री बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में आ चुका है। मैं इसको आपको इस तरीके से दिखा दूँ, ये देखिए पूरा 90 डिग्री का हमें आउटपुट दे रहा है। इसके बाद होता है एक न्यूट्रल पॉइंट। न्यूट्रल पॉइंट में ये 45 डिग्री पे आके रुक जाएगा, मतलब 45 डिग्री पे न्यूट्रल पॉइंट माना जाता है इसका। इसके बाद होता है ऑटो। ऑटो में ये 90 डिग्री रोटेट करता रहेगा ऑटोमेटिक, 0 से 90 और 90 से फिर 0 जाएगा, 180 की तरफ नहीं जाएगा, यानी 90 डिग्री के बाद फिर 0 डिग्री की तरफ ये मूव करेगा। तो इस तरीके से आप कोई पार्ट है जहाँ पे आपको जिग जैग मैकेनिज्म की ज़रूरत है, कोई ऐसी चीज़ जहाँ पे आपको जिग जैग में कोई रोटेशन चाहिए, तो वहाँ पे आप इसको ऑटो मोड में सेट करके छोड़ सकते हैं। ये हमें automatic zig zag output mechanism output देगा। और अगर आपको इसको मैकेनिकल यूज़ यानी एक मैनुअली में यूज़ करना है कोई मैकेनिकल में, तो इस तरीके से आप इसको मैनुअली यूज़ कर सकते हैं। और ये इसका जो है न्यूट्रल पॉइंट निकल आया है। तो फ्रेंड्स ये आपको बेसिक नॉलेज मैंने इस वीडियो में दी है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।